हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम करने जा रहे हैं हमारे कंप्यूटर का चैप्टर फाइव, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं नंबर सिस्टम और लॉजिकल गेट्स। आप दोनों इन पार्ट्स में से एक एक मार्क्स का क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नंबर सिस्टम से दो मार्क्स का भी आ सकता है, पर एक मार्क्स का तो आएगा ही आएगा, और लॉजिकल गेट से भी एक मार्क्स का आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं बिना किसी देर के। डेफिनेशंस पर मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि जो मेन पार्ट है जिससे हमें क्वेश्चन आएगा हम सिर्फ वही पढ़ेंगे। डेफिनेशंस फालतू की रटने के हमें कोई फायदा नहीं है क्योंकि वो क्वेश्चन में नहीं पूछी जाएगी। ठीक है, तो अब आ जाते हैं कि नंबर सिस्टम में हमारे चार मेन पार्ट आते हैं। एक होता है डेसिमल, ठीक है, जो आपको दिख रहा है यहाँ पर। फिर आ जाता है हमारा बाइनरी, ठीक है, जो दिख रहा है यहाँ पर। फिर आएगा हमारा ऑक्टल, ठीक है, जो इसके बाद दिखाऊंगा, और उसके बाद हेक्साडेसिमल। ठीक है, ये चार पार्ट है हमारे जो हमारे नंबर सिस्टम में पूछे जाते हैं। बेसिकली ये है क्या, देखिए डेसिमल क्या होता है, जीरो से लेकर नाइन तक जितने भी आपको डिजिट दिख रहे हैं ये सारे जब हम कोई भी नंबर फॉर्म करते हैं वो नंबर डेसिमल होता है नेचर में। ठीक है, डेसिमल का एक बेस होता है जो होता है टेन। ठीक है, तो टेन जैसे ही आप देख रहे हो, अगर आपका कोई नंबर लिखा हो जैसे ट्वेंटी वन और उसके नीचे यहाँ पर बेस में टेन लिखा हुआ है तो यानी ये डेसिमल है नेचर में। ठीक है, आपको ये चीज़ क्वेश्चन में नहीं भी लिखी हुई कि कौन से नंबर को किस नंबर में कन्वर्ट करना है, उसके बावजूद भी आपको सिर्फ बेस देख के पता चल जाना चाहिए कि नंबर जो है वो कौन सा है, डेसिमल है, बाइनरी है, ऑक्टल है या हेक्साडेसिमल है। ठीक है, अब क्या चीज़ आ गई, ये चीज़ होती क्या है, कोई भी नंबर देख लो, ये जो है जीरो से लेकर नाइन तक कोई भी नंबर नौ सौ दस ले लो, एक लाख ले लो, कोई भी नंबर ले लो आप, एक करोड़, दो करोड़, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, कोई भी नंबर ले लो, वो इन्हीं नौ नंबर्स के कॉम्बिनेशन से बना होगा। अभी जैसे नौ सौ दस ले लो, नौ एक जीरो, तो एक लेमैन लैंग्वेज में कहा जाए मैथ का मैथमेटिकल कोई भी नंबर होगा वो नेचर में डेसिमल ही होगा। ठीक है, अगर मैं आपको कहूँ कि नौ सौ दस, तो ये एक डेसिमल नंबर ही है कंप्यूटर लैंग्वेज में, बेशक इसके साथ मैं बेस में टेन लगाऊं या ना लगाऊं। ठीक है, तो अब आ जाते हैं, हमारा डेसिमल हो गया कवर। अब आ जाते हैं हमारा नेक्स्ट बाइनरी। ठीक है, बाइनरी क्या होता है, बाइनरी में सिर्फ एक जीरो और एक वन होता है। ठीक है, जो हम कहते हैं ना कि दो ही डिजिट होते हैं, जीरो को हम ऑफ मानते हैं, वन को हम ऑन मानते हैं, मैंने पहले भी पढ़ाया आपको। तो बाइनरी में वो जीरो और वन का ही यूज होता है। अब ये हमारे लिए ज़रूरी नहीं था कि किस में क्या होता है, हमारे लिए ज़रूरी क्या है, कन्वर्जन्स। कन्वर्जन्स आती हैं हमारे पेपर में सीधा सीधा एक या दो मार्क्स की। ठीक है, तो अब क्या है, बाइनरी को हमें डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है, यानी कि अगर मैं सिंपल भाषा में कहूँ कोई भी एक मैथमेटिकल नंबर में हमें बाइनरी को कन्वर्ट करना है, तो कैसे कर सकते हैं हम। देखिए हम क्या करेंगे, ये जो लिखा हुआ है टू बेस में, इसका मतलब क्या होता है बेसिकली, जब हम इसको ऐसी फॉर्म में लिखेंगे Two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two, two raise to power three, two raise to power four, two raise to power five, ऐसे जाएंगे फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। ये होगी हमारी डायरेक्शन, ठीक है। अब हमें किस किस जगह पर टू रेज टू पावर के साथ मल्टीप्लिकेशन करनी है वो कैसे पता चलेगा, वो इस वन और जीरो की पोजीशन डिसाइड करेगी। सबसे राइट से लेफ्ट जाना ना, राइट से लेफ्ट जाना है, तो राइट से लेफ्ट हम जाते हैं। सबसे पहले क्या आ रहा है, जीरो, तो यानी कि जीरो की मल्टीप्लिकेशन होगी यहां पर। फिर आ रहा है सेकंड नंबर पे वन, तो हम वन यहां पर डालेंगे, फिर वन यहां पर डालेंगे, फिर जीरो यहां पर डालेंगे, फिर वन डालेंगे, फिर वन डालेंगे। अब anything multiplied by zero is zero, तो ये वाली टर्म कट गई, ये वाली टर्म कट गई, ठीक है। अब बची हुई टर्म जो है उनको हम ऐड अप कर देंगे, तो क्या आएगा हमारा, टू इंटू वन आ गया two, two raise to power two यानी कि फोर इंटू वन आ गया हमारे पास फोर, इसको प्लस करेंगे। Two raise to power four यानी कि टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट टू ज़ा सिक्सटीन इंटू वन आ गया हमारे पास सिक्सटीन, इसको भी एडअप करेंगे। और two raise to power five हो गया थर्टी टू, उसको वन से मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टी टू ही आएगा, इसको भी एडअप करेंगे। आपने देखा कि जहां जहां जीरो था वो वाली टर्म्स हमने एलिमिनेट कर दी, जैसे यहां और यहां जीरो था ये वाली टर्म्स हमने एलिमिनेट कर दी, जहां जहां वन था बस वो वाली टर्म हमने मल्टीप्लाई की। थर्टी टू सिक्सटीन हो गया फोर्टी एट, चार दो छः, छः जब फोर्टी एट में ऐड होगा हमारा आंसर आ जाएगा फिफ्टी फोर बेस में टेन डेसिमल फॉर्म में, ठीक है। क्या किया हमने, सबसे पहले लिखा two raise to power zero, ठीक है। क्वेश्चन ही हमने देखा ही नहीं, जैसे ही हमारा क्वेश्चन आया हमने देखा कि हमें बाइनरी को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। अभी क्वेश्चन क्या पूछ रहा है वो हमने देखा ही नहीं, हमने देख लिया कि भाई two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two, three, four, five, six, जितना भी है उसका यूज होना है। जब हमने ये चीजें लिख ली उसके बाद हमने अपना नंबर देखा, जहां जहां पोजीशन पर जीरो था वो वाली टर्म्स तो खुद ही एलिमिनेट हो गई, जहां जहां वन था उनको वन से मल्टीप्लाई कर दिया और इन सबको एड अप कर दिया। जो फाइनल आया आंसर वो हमारा आ गया 54, जो कि था डेसिमल फॉर्म में। ये आ गया एक तरीका कि आपने two raise to power zero लिखा, टू रेज टू पावर वन लिखा। इसके बदले आप एक और चीज कर सकते हो। देखिए शुरुआत तो two raise to power zero से ही होनी है और anything raise to power zero is one, ये चीज क्लियर है, ठीक है। ये वाला मेथड सिर्फ और सिर्फ बाइनरी की कन्वर्जन जब डेसिमल में करते हैं या फिर डेसिमल की जब हम बाइनरी में करते हैं, सिर्फ और सिर्फ वही यूज होगा और कहीं यूज मत करना। क्या करना है आपने, आपने जैसे two raise to power zero, two raise to power one, two raise to power two, right से लेफ्ट जाते थे ना, उसके बजाय आपने क्या कर लेना है, आपने वन, वन से शुरू करना है और डबल करते जाना है, two, four, eight, sixteen, thirty two, sixty four, ठीक है। आगे जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि इतना लंबा हमारा नंबर है नहीं है। अब क्या करना है, नेक्स्ट चीज वही, जहां पर जीरो है वहाँ पर जीरो लिख दो, जहाँ पर वन है वहाँ पर वन लिख दो और मल्टीप्लाई कर दो, into one into one into zero into one into one, तो इसकी जरूरत नहीं पड़ी। अब एज इट इज जीरो वाले नंबर तो आपके आएँगे नहीं, टू फोर सिक्सटीन थर्टी टू, जब इनको आप एडअप करोगे आपके पास फिफ्टी फोर ही आंसर आएगा और बेस में आ जाएगा टेन। किया क्या हमने, हमने वन से शुरू किया और डबल करते गए नंबर, ठीक है, फिर जहाँ जहाँ वन है उसकी वन से मल्टीप्लीकेशन करते गए, जीरो वाले एलिमिनेट होते गए और हमारा फाइनल आंसर आ गया। ये हमने क्या किया, बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट किया। अब अगर डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करें, जैसे इस क्वेश्चन में लिखा नहीं है कि नंबर जो है डेसिमल है या फिर नहीं है, आपने बस बेस देखा और आपको पता चल गया कि ये नंबर जो है वो है डेसिमल और इसको कन्वर्ट किसमें करना है, यहाँ पर आपने बेस देखा टू, तो आपको पता चल गया कि हमें डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करना है। कैसे करना है, सेम वही तरीका अपनाएँगे, ठीक है, सेम वही तरीका अपनाएँगे। One two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight, तो वन ट्वेंटी एट तक तो आपको जाने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि सेवेंटी फाइव है हमारा नंबर। अब देखिए सेवेंटी फाइव है तो सिक्सटी फोर का यूज तो हमारा होगा ही होगा, इसके नीचे हम वन लगा देते हैं। सिक्सटी फोर में अगर आप थर्टी टू ऐड करोगे वो नाइन्टी सिक्स चला जाएगा, जो कि सेवेंटी फाइव के ऊपर चला जाएगा, तो यानी कि थर्टी टू का यूज नहीं होगा, यहाँ जीरो लगा दो। सिक्सटी फोर में जब आप सिक्सटीन ऐड करोगे तो एटी बनेगा, ठीक है, यानी कि सिक्सटीन का भी यूज नहीं होना। सिक्सटी फोर में एट ऐड करोगे तो सेवेंटी टू बनेगा, यानी एट की हम यूज कर सकते हैं। अब हमारे पास नंबर सेवेंटी टू तक पहुँच चुका है, हमें सिर्फ तीन नंबर और ऐड करने हैं, तो तीन कहां से बनेगा, टू प्लस वन, यहां पर आप वन वन डाल दो और यहां पर आप जीरो डाल दो, तो हमारा आंसर आ गया one zero zero one zero one one, base में आ गया टू। ये है हमारा फाइनल आंसर। एक तरीका ये आ गया आसान वाला, ये वाला आसान वाला है पर लगेगा सिर्फ और सिर्फ इन्हीं में, जब डेसिमल की बाइनरी में कन्वर्जन होगी या बाइनरी में डेसिमल की कन्वर्जन होगी, सिर्फ इसी में। एक आ गया यूनिवर्सल मेथड, जब हमें किसी भी नंबर को, किसी भी डेसिमल, ऑक्टल, हेक्साडेसिमल, किसी को भी बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट करना है, यानी कि इस वन जीरो की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, उस मेथड से आप कर सकते हैं। तो यूनिवर्सल मेथड क्या है, सीधा आपने डिवाइड कर देना है। सेवेंटी फाइव दिया हुआ है, किस में कन्वर्ट करना है हमें, सेवेंटी फाइव है ना टेन, इसको कन्वर्ट करना है हमें टू में, यानी कि डेसिमल को टू में कन्वर्ट करना है, तो हम टू से डिवाइड करना शुरू कर देंगे। टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। अच्छा अब देखिए इसमें से एक रिमाइंडर बच रहा है, तो रिमाइंडर क्या करेंगे हम साइड पे लिख लेंगे। क्लियर। नेक्स्ट टू से डिवाइड किया, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर से रिमाइंडर बच रहा है, फिर साइड पे लिख लिया। नेक्स्ट टू नाइन ज़ा एटीन, कोई रिमाइंडर नहीं बच रहा।
जीरो लिख दिया। नेक्स्ट टू फोर ज़ा एट, कोई रिमेन, एक रिमाइंडर बच रहा है तो वन लिख दिया। नेक्स्ट टू टू ज़ा फोर, कोई रिमाइंडर नहीं बच रहा, जीरो लिखा, और टू वन ज़ा टू, कोई रिमाइंडर नहीं बच रहा, जीरो लिख दिया। ठीक है, अब ये चीज हम लिखना शुरू करेंगे रिवर्स ऑर्डर में, यानी कि नीचे से ऊपर शुरू होंगे इस वन से और नीचे से ऊपर जाएंगे। तो one zero zero one zero one one जो है हमारा होगा फाइनल आंसर। क्या किया, टू से डिवाइड करते गए, जो रिमाइंडर आया हम नीचे से ऊपर की तरफ गए और हमारी फॉर्म आ गई। अब एक बार इसको वेरीफाई कर लेते हैं। देखिए इस पोजीशन पर वन है तो यानी कि वन, इस पोजीशन पर टू, इस पोजीशन पर फोर आना था पर जीरो की जब फोर के साथ मल्टीप्लिकेशन होगी तो ये हमारे किसी काम का नहीं रहेगा। इस पोजीशन पर एट, इस पोजीशन पर सिक्सटीन आना था पर जीरो से मल्टीप्लिकेशन है, इस पोजीशन पर थर्टी टू आना था, जीरो से मल्टीप्लिकेशन है, इस पोजीशन पर सिक्सटी फोर आना है। तो सिक्सटी फोर प्लस एट हो गया हमारे पास सेवेंटी टू, प्लस थ्री हो गया हमारे पास सेवेंटी फाइव, जो कि है हमारा फाइनल क्वेश्चन में। ठीक है, हमने दो तरीके समझ लिए आज, एक आसान वाला और एक यूनिवर्सल वाला। यूनिवर्सल कैसे है ये मैं आपको आगे बताऊंगा। अब आ गया ऑक्टल नंबर। ऑक्टल नंबर में क्या होता है, ऑक्टल का मतलब होता है आठ। ठीक है, ऑक्टोपस होता है ना, ऑक्टोपस की आठ बाजू होते हैं जिसको हम आठ बाजुओं की वजह से ऑक्टोपस कहते हैं। तो ऑक्टल का मतलब है आठ, आठ नंबर। अब आठ नंबर वन से लेके एट तक नहीं होंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा जीरो से कंप्यूटर में हमेशा जीरो से काउंटिंग शुरू होती है। तो आप देख सकते हैं zero one two three four five six seven, total हमारे पास आठ नंबर आ रहे हैं जो कि हमें ऑक्टल फॉर्म देते हैं। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि हमें एक कन्वर्ट करना है वन टू फाइव जीरो को, जिसकी पावर एट है, एट मतलब ऑक्टल है, उसको डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। इतनी चीज क्लियर होगी। तो जैसे हमने बाइनरी को किया था ना कन्वर्ट, सेम उसी तरीके से हमें ऑक्टल को कन्वर्ट करना है। कैसे कि जहां पर हमने बाइनरी में टू रेज टू पावर जीरो किया था, वहां हम ऑक्टल में eight raise to power zero करेंगे। Two raise to power one की जगह आ जाएगा eight raise to power one, two raise to power two की जगह आ जाएगा eight raise to power two, और टू रेज टू पावर थ्री की जगह आएगा एट रेज टू पावर थ्री। जो बाइनरी वाला मेथड था सेम हमने ऑक्टल में लगाया। ठीक, तो चलिए करते हैं question. Eight raise to power zero, eight raise to power one, eight raise to power two, eight raise to power three, चार ही डिजिट है, हमने चार बार लिख लिया। अब जीरो की मल्टीप्लीकेशन होगी इसके साथ तो वो किसी काम का नहीं रहेगा।
फाइव की मल्टीप्लिकेशन होनी है इसके साथ, टू की मल्टीप्लिकेशन होनी है इसके साथ, वन की मल्टीप्लिकेशन होनी है इसके साथ। तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं और एडअप करते हैं। So eight raise to power one is eight into five is forty, eight raise to power two is sixty four into two is one twenty eight, eight raise to power three यानी कि sixty four into eight, eight four ज़ा thirty two, three carry on, six eight ज़ा forty eight, forty nine fifty, fifty one, पाँच सौ बारह। तो पाँच सौ बारह की जब इस एक से मल्टीप्लिकेशन होगी तो वो पाँच सौ बारह ही रहेगा। जस्ट ऐड कर दीजिए जीरो वन कैरी ऑन, चार एक पाँच छह सात आठ पाँच एक छह। तो वन टू फाइव जीरो को जब हम डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो सिक्स एटी बेस में आ गया टेन, हमारा फाइनल आंसर होगा। क्लियर ये चीज? क्या किया हमने, टू रेज टू पावर जीरो जैसे हम करते थे उसकी जगह हमने eight raise to power zero, eight raise to power one, eight raise to power two and so on continue किया क्वेश्चन। जहां जहां पर जीरो था वहां वहां पर जीरो की मल्टीप्लिकेशन, जहां जहां पर डिजिट था वहां वहां पर डिजिट की मल्टीप्लिकेशन। नेक्स्ट आ गया हेक्साडेसिमल। अब हेक्साडेसिमल क्या होता है? हेक्साडेसिमल का मतलब होता है सिक्सटीन, ठीक है। हेक्साडेसिमल यानी सिक्सटीन, यानी कि नंबर तो हमारे पास जीरो से शुरू होंगे, नाइन तक जाएंगे, तो दस आगे हमारे पास नंबर्स जिनको हम डिजिट्स कहते हैं। उसके अलावा हमारे पास अब क्या बचे, छह बचे हमारे पास पोजीशन, क्योंकि टोटल सिक्सटीन है, सिक्सटीन में से दस ले लिया डिजिट्स ने, तो वो छह जो बची हुई पोजीशन है वो कौन लेंगे, वो लेंगे हमारे अल्फाबेट्स। तो अल्फाबेट्स को पोजीशन कैसे असाइन, असाइन होगी, याद रखिएगा शुरू होती है टेंथ पोजीशन से। टेंथ पोजीशन मिलती है ए को, इलेवेंथ बी को, ट्वेल्थ सी को, थर्टींथ डी को, फोर्टींथ ई को एंड फिफ्टींथ एफ को। तो फिफ्टींथ पर जाके हमारा खत्म होता है, यानी कि ये जीरो से शुरू होता है, फिफ्टीन पर जाके खत्म होता है, जिसमें से डिजिट्स है नाइन तक और टेन से लेके फिफ्टीन तक है हमारे पास अल्फाबेट्स। इतनी चीज क्लियर। अब आ जाते हैं इसके क्वेश्चन पर। सो हमारा क्वेश्चन आ गया, सॉल्यूशन देखना छोड़ दीजिए, अब सॉल्यूशन छोड़ दीजिए, क्वेश्चन देखिए सिर्फ। वन टू एफ ई बेस में आ गया सिक्सटीन। तो आपने देखा कि जीरो से लेके हम फिफ्टीन तक गए, तो आपको लग रहा होगा कि ये बारह जो है ये भी एक डिजिट है, पर ये एक बारह डिजिट नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया था जीरो से लेके नाइन तक होंगे डिजिट, टेन से लेके फिफ्टीन तक होंगे अल्फाबेट। तो अगर आपको यहां पर डिजिट दिख रहा है तो इसका मतलब बारह नहीं है, इसका मतलब है एक अलग डिजिट है, दो अलग डिजिट है। तो अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करना शुरू करते हैं।
तो देखिए, शुरू करते हैं हम इससे। जैसे हमने बाइनरी में two raise to power zero किया, ऑक्टल में eight raise to power zero किया, शुरुआत करेंगे हम इस पे sixteen raise to power zero से। कुछ रटने वाला नहीं है, बस ध्यान रखना है कि कौन सी फॉर्म है और उसको किसमें कन्वर्ट करना है। शुरू करते हैं। Sixteen raise to power zero, sixteen raise to power one, sixteen raise to power two, sixteen raise to power three, क्योंकि चार ही डिजिट है। ठीक है, अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पे। ई, ई क्या होगा? ए है टेन, बी है इलेवन, सी है ट्वेल्व, डी है थर्टीन, तो ई होगा हमारे पास फोर्टीन, इंटू फोर्टीन कर दिया। एफ क्या होगा? एफ सबसे लास्ट डिजिट है, तो एफ है fifteen into two into one. Digit तो एज इट इज ही आएंगे क्योंकि जीरो से नाइन तक एज इट इज ही रहने हैं। ठीक है, तो वन की पोजीशन वन ही है, टू की पोजीशन टू ही है। इस चीज में कंफ्यूज नहीं होना, आपको बस अल्फाबेट्स में ध्यान रखना है हेक्साडेसिमल के केस में। ठीक है, अब anything raise to power zero is one, one into fourteen is fourteen, sixteen into fifteen is two forty, sixteen का स्क्वायर होता है टू फिफ्टी सिक्स, उसको डबल करोगे तो पांच सौ बारह, सिक्सटीन का क्यूब होता है फोर जीरो नाइन सिक्स। ठीक है, मुझे क्यूब आता नहीं था, मैंने कैलकुलेटर पे सॉल्व किया, टू बी वेरी ऑनेस्ट। तो सिक्सटीन का स्क्वायर होता है टू फिफ्टी सिक्स, उसको सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपके पास फोर जीरो नाइन सिक्स आ जाएगा। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब हम इन सबको एडअप करेंगे। तो फोर जीरो नाइन सिक्स प्लस पांच सौ बारह प्लस दो सौ चालीस प्लस चौदह, तो हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा फोर एट सिक्स टू। ठीक है, फोर जीरो नाइन सिक्स प्लस पांच सौ बारह प्लस दो सौ चालीस प्लस चौदह, हमारा फाइनल आंसर आ गया फोर एट सिक्स टू। और किस में कन्वर्ट हो रहा था, डेसिमल में कन्वर्ट हो रहा था, तो बेस में क्या आएगा, टेन। अब आ गई कन्वर्जन्स। हमने देख लिया, हमने डेसिमल का कंसेप्ट क्लियर कर लिया, बाइनरी का कंसेप्ट क्लियर कर लिया, ऑक्टल का क्लियर कर लिया, हेक्साडेसिमल का क्लियर कर लिया। अभी तक हमने हर नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट किया था, ठीक है, हेक्साडेसिमल को भी डेसिमल में, ऑक्टल को भी डेसिमल में, बाइनरी को भी डेसिमल में, और एक पार्ट में हमने डेसिमल को भी बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया था। पर वो चीज छोड़ दीजिए, वो मैंने आपको बताया था ना उसमें यूनिवर्सल मेथड की टू से डिवाइड करते हैं, वही वाले मेथड से हमने आगे करना है। जैसे हम हर चीज को डेसिमल में कन्वर्ट कर रहे हैं, वैसे ही हर चीज को हम बाइनरी में कन्वर्ट कर सकते हैं, पर वो चीज मैं आपको आगे बताऊंगा। फिलहाल बात चल रही है कन्वर्जन ऑफ डेसिमल। डेसिमल है हमारे पास वन टू वन, बेस में है टेन, उसको हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना है। बाइनरी क्या होता है? बाइनरी होता है रेज टू पावर, जो बेस में होगा वो टू आएगा। तो बेस में जब टू आएगा यानी कि यूनिवर्सल मेथड के हिसाब से हम वन टू वन को टू से डिवाइड करना शुरू करेंगे। Two six twelve and two ज़ीरो जा ज़ीरो, तो 120 आ गया हमारे पास 60 से मल्टीप्लाई करने के लिए। रिमाइंडर क्या आया? 1, 2 से डिवाइड किया 30, रिमाइंडर आया 0, 2 से डिवाइड किया 15, रिमाइंडर आया 0, 2 से डिवाइड किया 7, रिमाइंडर आया 1, 2 से डिवाइड किया 3, रिमाइंडर आया 1, 2 से डिवाइड किया 1, रिमाइंडर आया 1। तो अब बनाना शुरू करते हैं। मैंने आपको बताया था रिवर्स में जाना है, नीचे से ऊपर जाना है। तो 1 1 1 1, चार वन आगे, फिर 0 0 1, ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। वेरीफाई करना चाहते हो? चलो वेरीफाई करते हैं। 1, ये 2, ये 4, 8, 16, 32, 64। 64 plus 32 is 96, 16 and 8 is 24 plus 1 25। तो छह पांच हो गए ग्यारह, एक कैरी ऑन, नौ दो ग्यारह, एक बारह, वन ट्वेंटी वन हमारा आंसर वेरीफाई हो गया। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस वाली बिट से शुरू करना है और रिवर्स में जाना है। इस वाली बिट को बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिएगा, इस वाली बिट से शुरू करना है और रिवर्स में जाना है। कन्वर्ट 89 बेस में 10 टू ऑक्टल। अभी हमने डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट किया, अब हम डेसिमल को ऑक्टल में कन्वर्ट करेंगे। हमारा यूनिवर्सल मेथड क्या कहता है? अगर हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना होता हम 2 से डिवाइड करते, हमें करना है ऑक्टल में। ऑक्टल का बेस क्या होता है? 8, तो ऑक्टल के केस में हम 8 से डिवाइड करेंगे। अगर यहीं पर हेक्साडेसिमल होता फिर क्या करते? हेक्साडेसिमल का बेस होता है 16, तो हम इस 8 की जगह 16 लिख देते हैं। पर हमारा क्वेश्चन डिमांड कर रहा है ऑक्टल, तो फिलहाल हम ऑक्टल पे काम करेंगे। एट वन ज़ा एट, एट वन ज़ा एट, रिमाइंडर क्या आया? 1, 8 से डिवाइड कीजिए, एट वन ज़ा एट, रिमाइंडर क्या आया? 3। क्लियर? तो 1 आ गया हमारा। अब हमें नेक्स्ट हमारा फॉर्म करना है ग्रुप, तो 1 उल्टा जाना है, 1 3 1, बेस में आएगा 8, इज ओवर फाइनल आंसर खत्म। नेक्स्ट 4897 को हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है, तो मैंने आपको बताया यूनिवर्सल मेथड में क्या है, बस 16 से डिवाइड कर देना। 16, थ्री ज़ा फोर्टी एट जीरो, सिक्सटीन फाइव ज़ा होता है एटी, उसमें 16 ऐड करो तो यानी कि 16 सिक्स ज़ा हमारे पास आ जाएगा 96, एक बच रहा है कैरी। 16 वन ज़ा सिक्सटीन, वन फोर्टी सिक्स, नाइन ज़ा वन फोर्टी फोर, दो बच रहा है, 16 वन ज़ा सिक्सटीन एंड हमारे पास बच रहा है 3, तो 1 3 2 1 बेस में आ जाएगा 16, हमारा आ गया, डेसिमल को हेक्साडेसिमल पे कन्वर्ट करने पर। अब इसको एक बार वेरीफाई कर लेते हैं। 16 raise to power zero into one, फिर आगे 16 raise to power one into two, 16 raise to power three into three, 16 raise to power four into one, ठीक। इसकी वैल्यू आ गई वन, इसकी वैल्यू आ गई थर्टी टू, इसकी वैल्यू आ गई सिक्सटीन का क्यूब नहीं यार, थोड़ी गलती हो गई है, इस पॉइंट पे सिक्सटीन का क्यूब नहीं आना, सिक्सटीन का स्क्वायर आना है। तो सिक्सटीन का स्क्वायर होता है टू फिफ्टी सिक्स इंटू थ्री करेंगे आपके पास आ जाएगा सेवन सिक्सटी एट। एंड ये जो लास्ट पॉइंट है यहाँ पर फोर नहीं आना, यहाँ पर आना है थ्री, तो सिक्सटीन का क्यूब होगा four zero nine six. Add up कर देते हैं, four zero nine six plus seven sixty eight plus thirty two and plus one, तो फोर एट नाइन सेवन आ गया हमारा फाइनल आंसर, जहां से हमने क्वेश्चन की शुरुआत की थी। हमारा जो आंसर है वो वेरीफाई भी हो गया। सो, आज के लिए इतना काफी है क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी चली गई है। कल हम डेसिमल्स, अभी आज हमने क्या किया, आज हमने सब नंबर्स को डेसिमल में कन्वर्ट करना सीख लिया और डेसिमल्स को सब नंबर में कन्वर्ट करना सीख लिया। कल हम बाइनरी को सब नंबर में कन्वर्ट करना सीखेंगे और सब नंबर को बाइनरी में भी कन्वर्ट करना सीखेंगे। उसके साथ साथ आगे जो दो बची हुई कन्वर्जन है ऑक्टल और हेक्साडेसिमल, वो भी कंप्लीट कर, करेंगे और गेट्स पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज की लेक्चर को हम यहीं पर एंड करते हैं क्योंकि वीडियो हो चुकी है काफी लंबी। Thank you so much.